एस एस आर है ना? एस एस आर है ना ये दो हज़ार बाईस तेईस का?
जी सर।
हाँ हाँ।
जी सर।
ये देखिए क्या है, ये क्या नज़र आ रहा है?
ये sir S S R Excel sheet में।
यस। अब ये देखिए, ये मैंने ये हाईलाइट जो किया, सिलेक्ट किया, ये क्या है?
जी।
ये बोलिए,
ये सर ये सर डिस्क्रिप्शन है क्रॉस ड्रेन वर्क का।
ये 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 बोलिए।
ये sir S S R item number.
Yes, ये उसका डिस्क्रिप्शन, हम्म, ये उसका स्पेसिफिकेशन, ये उसका यूनिट और ये उसका रेट, है ना?
जी। जी। जी।
एक, दो, तीन, चार और पाँच, ये पाँच चीजें लेते हैं हम हमारे एस्टिमेट बनाने में, बरोबर है?
जी।
हाँ हाँ।
जी सर।
अभी इसका कीवर्ड बता सकते हैं क्या आप? ये जो मैंने सिलेक्ट किया है, देखो यहाँ डिस्क्रिप्शन में कीवर्ड क्या है?
Sir M twenty.
M twenty है। और इसमें स्काडा वर्ड दिखता है क्या? स्काडा वर्ड
जी सर।
दिखता है।
जी।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पे मैंने देखो ये सिलेक्ट किया, क्या नजर आता है?
इसमें सर इसका S S R item number नज़र आता है।
ये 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 हाँ। और
डिस्क्रिप्शन, इसका स्पेसिफिकेशन, यूनिट और रेट।
इसमें देखिए कीवर्ड क्या है?
कीवर्ड है सर एम टेन।
एम टेन। और स्काडा नजर आता है,
जी सर।
स्काडा भी नजर आता है। अब ये देखिए ये क्या है?
ये सर पी डब्ल्यू ये पी डी एफ का।
एस एस आर है दो हज़ार बाईस तेईस का, है ना? एस एस आर है दो हज़ार बाईस तेईस का।
जी सर।
अभी यहाँ पर मैं डबल क्लिक करता हूँ और यहाँ पर टाइप करता हूँ मैं पाँच सौ सत्तर, तो ये पेज मेरे सामने आया, है ना? अब इसमें देखो ये पहला टेबल है उनका, ये दूसरा है और ये तीसरा है।
जी सर।
यहाँ पर plain cement concrete and reinforcement cement concrete. अब ये जो टेबल है साहब, इस टेबल में ये पहले से लेकर आखिरी तक मुझे एम टेन भी चाहिए और एम ट्वेंटी भी चाहिए वहाँ के कीवर्ड के मुताबिक।
जी सर।
तो पहले में मिलता है क्या वो कीवर्ड बोलो तो? एम टेन या एम टेन, दूसरे में,
पहले में नहीं सर। नहीं सर।
तीसरा,
तीसरे में भी नहीं।
चौथा,
चौथे में है सर एम टेन ग्रेड।
चौथे में नहीं है ना, देखो चौथा ये है,
अच्छा चौथे जी सर नहीं है।
पांचवे में,
पांचवे में है सर।
हाँ पांचवे में मिलता है। अब ये देखिए कि ये सीमेंट लग रहा है, उसे कितना लग रहा है?
Four point फोर्टीन बैग
4.4 है ना? 4.4 बैग लग रहा है ये।
जी सर।
4.40 भी बोल सकते हैं आप। तो ये बैग का मुझे मैट्रिक टन करना है तो कैसे करेंगे?
इसको मैट्रिक टन करना है सर आपको तो four point four divide by
twenty ट्वेंटी ट्वेंटी
एक हज़ार twenty twenty
तो क्या आएगा आंसर? देखो तो कैलकुलेटर में।
four point zero point two two zero.
Yes point two two है ना? पॉइंट टू टू यानी ज़ीरो पॉइंट टू टू तो ये मैट्रिक टन में हो गया।
जी जी।
क्या हो गया? मैट्रिक टन में हाँ।
मैट्रिक टन में।
उसके बाद देखो ये क्या है?
सर सैंड है।
सैंड है। ये कितना है?
ज़ीरो पॉइंट फोर्टी सेवन cubic metre.
हाँ क्यूबिक मीटर में उस, उसको कोई भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं। ये देखो क्या है?
Sir forty M M.
40 mm ये 40 एम एम कंक्रीट के लिए जब भी आएगा तो हमने समझ जाने का ये करस मेटल है। 40 एम एम करस मेटल है।
Sir
अब ये क्या है?
twenty M M.
और इसके बाजू में क्या है?
टेन या फिर ट्वेल्व एम एम।
हम्म, हाँ तो अभी दोनों में से कोई कोई भी पकड़ लो आप। तो ये दोनों को मिला के क्या कहलाता है?
दोनों को मिला के
मैं बोलता हूँ क्रस मेटल बिलो 40 mm क्या कहलाएगा?
crushed metal below forty M M.
देखो बहुत सारी जगह दोनों जगह है देखो। यहाँ पर नहीं आया तो अभी ये दोनों को प्लस करेंगे तो क्या आंसर आएगा?
Zero point
टू फोर ही रहेगा ना क्योंकि बाजू में कुछ है ही नहीं।
जी सर।
अगर इसका और इसका प्लस करेंगे ये जो मैंने सिलेक्ट किया है है ना?
जी जी। जी जी।
हाँ तो क्या आंसर आएगा?
ज़ीरो पॉइंट टू फोर.
हाँ देखो साहब इसमें ना सबसे पहले हम जो लिखेंगे वो सीमेंट लिखेंगे है ना?
जी।
उसके बाद सैंड लिखेंगे उसके बाद हम क्रस मेटल बिलो 40 mm लिखेंगे और उसके बाद क्रस मेटल 40 mm लिखेंगे हमारे रेड एनालिसिस के अंदर, है ना? तो ये चेक करने वाले को और आसान कब होता था अगर हम पहले 40 mm लिखते, लेकिन हम हमारे रेड एनालिसिस में पहले सीमेंट लिखेंगे, फिर सैंड लिखेंगे, है ना? उसके बाद बिलो 40 mm लिखेंगे और 40 mm लिखेंगे, ये चीज़ याद रखना है। अब छह नंबर पे आओ, इसमें दिखता है कि आपका कीवर्ड एम ट्वेंटी या एम टेन
नहीं सर।
उसके बाद सात नंबर पे आओ, दिखता है क्या?
जी सर एम ट्वेंटी।
लेकिन देखो उसके बाद और पीसीसी भी दिखता है।
जी जी है जी सर।
तो आपका कीवर्ड नहीं मैच हो रहा ना फिर?
नहीं सर बराबर।
हाँ फिर आठ नंबर पे,
नहीं सर।
नौ नंबर पे।
नो नंबर हो रहा है सर।
हाँ तो बोलो ये सीमेंट बैग है, इसको मैट्रिक टन में कन्वर्ट करना है, कितना लगेगा? क्या आएगा?
सेवन पॉइंट एक मिनट।
Zero point three five
Zero zero point three five metric ton.
metric ton.
उसके बाद सैंड कितना लगेगा?
Sand sir zero point four two five.
four two five जो है वो, उसको कुछ भी चेंज नहीं करना है। उसके बाद इसे फोर्टी एम एम कितना लगेगा?
जी। कुछ भी नहीं सर।
यस, अपने को आइडिया मिल गया कि इसमें फोर्टी एम एम नहीं लग रहा है। उसके बाद ट्वेंटी एम एम कितना लगेगा?
जी। Zero point five seven.
उसके बाद ये टेन एम एम बोलो या ट्वेल्व बोलो, कोई भी एक बोल देंगे तो भी चलेगा। तो ये कितना लगेगा?
ये sir zero point two eight.
हाँ, तो आप आपके रेड एनालिसिस में ये अलग अलग भी लिख सकते हैं और मिला के भी लिख सकते हैं। तो मिला के क्या आएगा बोलिए?
मिला के sir zero point five seven plus zero point two eight.
दोनों को प्लस करें तो क्या आएगा?
Zero point five seven plus zero point sir zero point eighty five.
Zero point eight five आएगा, है ना। तो आप अलग अलग भी लिख सकते हैं, क्रश मेटल ट्वेंटी एम एम ten M M का के बताकर, या फिर दोनों को प्लस करके भी लिख सकते हैं। ज़्यादा चेक करने वाले को क्या आसान जाएगा, अलग अलग लिखेंगे तो, और मिला के भी लिखेंगे तो वो भी सही रहता है।
अलग अलग सर।
तो आपकी एक जो नई डायरी बनाई है आपने मटेरियल की, तो उसके अंदर बरोबर आइटम नंबर लिखना, एम ट्वेंटी लिखना और इस तरीके से सीक्वेंस बरोबर लिखना। पहले सीमेंट लिखना, है ना, फिर उसके बाद ये सॉरी पहले सीमेंट लिखना, फिर सैंड लिखना, फिर क्रश मेटल लिखना और उसके बाद फोर्टी एम एम लगता है तो फोर्टी एम एम लगना लिखना, अगर नहीं लगता है तो नहीं लिखना।
जी सर। जी।
और हर पेज पे अलग अलग लिखना, जैसे एम टेन का अलग रहेगा, एम ट्वेंटी का अलग रहेगा। बात समझ में आ गई आपके?
जी सर।
हाँ, अब यहाँ पर देखिए, ये था हमारा कंक्रीट के लिए। अब थोड़ा अगर आप नीचे ऐसा आते जाएंगे ना तो और भी टेबल आप पढ़ पाएंगे कि अलग अलग चीज़ों के लिए दिया गया है। तो जब अलग अलग एस्टिमेट की स्टडी करेंगे ना आप, तो आपको ये टेबल में कीवर्ड ढूंढना होता है, है ना, कीवर्ड से आपको ढूंढने पड़ते हैं।
जी।
तो यहाँ पर जैसे आप इधर आएंगे, यहाँ पे देखो रोड वगैरह का भी दिया हुआ है ना, ऐसा धीरे धीरे देखते आएंगे। देखो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो देखो ये पेज नंबर है ना पाँच सौ सतहत्तर है। तो यहाँ पे क्या लिखा है देखो नीचे, हाँ, तो वो कंक्रीट के रिलेशन से यहाँ भी चीजें दी गई है।
ब्रिज एंड सिद्धू
तो आपने ये चीज भी ध्यान रखना है कि आपका काम कौन सा चल रहा है, बिल्डिंग के रिलेशन से चल रहा है कि ब्रिज और सीडी वर्क्स के रिलेशन से चल रहा है। तो यहाँ पर भी दिया हुआ है, है ना, तो ये भी ध्यान रखना बहुत जरूरी है।
जी जी।
चीजें वही रहती है लेकिन फर्क हो सकता है और फर्क होता है, है ना। तो चेक चेक करने वाले उस तरीके से चेक करते हैं, जो डिपार्टमेंट के लोग होते हैं ना, तो वो वो तरीके का भी ध्यान रखते हैं।
जी सर। जी जी।
देखो यहाँ पर भी एम टेन है, डबल क्लिक ट्रिपल क्लिक करने से सिलेक्ट होता है, सेम चीज दी हुई है यहाँ पर। तो आपके इल्म में आ गई एक बार के सेम चीज दी हुई तो आपको इधर उधर देखने की जरूरत नहीं, आपको मालूम है, लिख लेंगे आपकी डायरी में से भी लिख सकते हैं ना फिर आप।
जी जी सर।
हाँ लेकिन हर जगह नहीं दिया, जैसा भी एम ट्वेंटी पे मैं यहाँ ट्रिपल क्लिक किया, देखो यहाँ एम टेन जो ट्वेंटी लिया मैंने, देखो यहाँ पे फर्क नजर आ रहा है।
जी सर।
जब आपकी डायरी में लिखेंगे तो आपने ये हेडिंग भी डालना है ऊपर। देखो यहाँ पे फर्क नजर आ रहा है कि गौर करो तो आपने लिखा होगा तो अगर
जी सर।
देखो यहाँ पे ना आपका ये इसका टोटल करो तो एम ट्वेंटी का ये जो क्रश मेटल है उसका ट्वेंटी अभी प्लस किया था आपने, देखो पॉइंट एट फाइव आया था, और अभी करो तो प्लस ये दोनों का क्या आता है,
जी sir. Zero point six seven plus zero point sir zero point eight nine.
देखो अलग आया ना।
जी सर।
हाँ तो यहाँ पे दो चीजें सीखने को मिलती है कि भैया हम कौन सा एस्टिमेट बना रहे हैं वो भी चीज़ देखना, क्योंकि यहाँ पे अलग अलग दिया हुआ है वो लोगों ने, जबकि वो एक जैसा देना चाहिए था, तो हम उनके ऊपर उंगली उठा सकते क्या? क्या आपने तो एक जैसा देना चाहिए था, नहीं उठा सकते।
नहीं
तो हमारा काम क्या है, दो बा, दो बातें यहाँ सीखने को मिलती है। एक तो जो कम से कम है वो ले लो, या फिर जो दिया है वो ले लो। अब कम से कम कौन सा है, ये 0.89 कम है कि 0.85 कम है?
zero point eight nine.
0.85 कम है ना, वो जो उधर ऊपर दिया हुआ है।
जी सर।
लेकिन देखो यहाँ सैंड में भी फर्क हो सकता है। तो सीधी सी बात है कि जो एसएसआर में दिया वो ले लो, बाद में उन्होंने करेक्शन करने को बोले तो क्या करेंगे?
करेक्शन कर देंगे।
हाँ, उनको सिखाना नहीं है कि देखो साहब यहाँ दिया हुआ है, उनसे बात नहीं करना है इस तरीके की, डिपार्टमेंट से कैसी बात नहीं करना है कि देखो साहब यहाँ दिया हुआ है और आप ऐसा बोल रहे हैं मुझे, ऐसा कुछ नहीं बोलना है। बल्कि जो जो एसएसआर में दिया पहले वो सही दे देना है उन्हें, और फिर उन्होंने करेक्शन बोले तो वो भी दे देना। और कोशिश करके कम से कम वाला ले सकते हैं। अगर एक चीज़ को अगर चार पांच जगह बार दिया हुआ रहता है ना, जैसे एम ट्वेंटी को पांच जगह दिया हुआ अलग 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 अलग, तो कौन सा लेंगे आप?
जी। जो मंगाए वो
जो कम से कम है वो लेंगे, या फिर सीधी सीधी बात है ब्रिज का काम करे तो ये लेना है, बिल्डिंग का काम कर रहे तो वो लेना है।
वो लेना है।
ठीक है सब। तो आपकी डायरी में ये दो नए आइटम आपने लिख लेना है, है ना। ऐसे करते करते आपको मैं सौ दो सौ आइटम का लिखवा दूंगा, तो ज़्यादा देर नहीं लगती। देखो कल और आज में आपको फर्क पड़ गया होगा, है ना।
जी।
तो आप कोई भी एस्टिमेट जब बनाएंगे तो आपको पहले से पता रहेगा कि क्या रहता है, कैसा रहता है। बात समझ में आ गई आपको?
जी।
अब देखो हमारा ये है ना एस्टिमेट हम बना रहे थे, बरोबर है। तो मैंने कहा था कि भाई आपका जो कवर पेज है वो आपके तौर पे बना लीजिए। फिर मैंने कहा था कि फंड हेड शीट आपके लेवल पे आप बना लीजिए। फिर मैंने कहा था कि ये जो जीडी है, जनरल डिस्क्रिप्शन है, जिसको जनरल रिपोर्ट भी कहते हैं, वो आपके तौर पे बना लीजिए।
जी।
उसके बाद देखो ये एक दो तीन चार पाँच छः, ये छः सीट पे मैं बात करूंगा, है ना।
जी।
धीरे धीरे जाएंगे हम, अच्छी तरीके से जाएंगे।
जी।
तो रोज़ की तरह आप क्या कीजिए साहब, जैसे हम म्यूट ऑन म्यूट करते हैं ना, तो अभी हमारा क्या है, अनम्यूट है, तो उसे म्यूट कर लीजिए। फिर मैं आगे की चीज़ें बताता हूँ आपको, फिर आपके सवाल जवाब लेंगे।
जी।
हम्म ये पीडब्ल्यूडी का एसएसआर है, स्टेट शेड्यूल ऑफ रेट 2022-23। जब नया आ जाएगा तो हम नए के हिसाब से काम करेंगे। आज हमारे पास 2022-23 है तो इसके हिसाब से हमारा एस्टीमेट का काम चलेगा। ये हम एस्टीमेट बना रहे हैं। इसमें देखिए पहला आइटम एक्सकेवेशन का हो चुका है हमारा, दूसरा हमने सोलिंग का किया है। हमारे पास देखिए ये ड्राइंग है और इस ड्राइंग के मुताबिक हमने एक्सकेवेशन भी ले लिया है समझो, और ये सोलिंग भी ले लिया है। अब हम आज ये ऊपर की जो लेवलिंग कोर्स होता है एम टेन का, आज वो आइटम को लेंगे। तो सबसे पहले मुझे यहाँ मेज़रमेंट शीट में काम करना होता है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, बहुत सारे रास्ते हैं यहाँ पर बॉर्डर लाने के। तो देखिए अगर मैं इस पर क्लिक करूँ और उसके बाद इस, इस पर क्लिक कर दूँ तो मेरे पास यहाँ पर बॉर्डर आ जाता है। अब मुझे तीन नंबर का आइटम बनाना है तो ये एक नंबर का आइटम भी कॉपी किया जा सकता है और ये दो नंबर का आइटम भी कॉपी किया जा सकता है। हमें जो भी पसंद है बिल्कुल काम कर सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इसे कॉपी करना ही ज़रूरी होता है या इसे ही कॉपी करना ज़रूरी होता है। काम करने का अपना अपना तरीका हो सकता है। तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पर कॉपी करता हूँ और यहाँ पर क्लिक करके उसे पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद मुझे देखिए यहाँ पर ये जो बॉर्डर नज़र आ रहा है सिलेक्शन का, उसे छोड़ने के लिए कीबोर्ड से एस्केप प्रेस करना होता है। तो मैंने एस्केप प्रेस किया तो वो हट गया। अब मैं यहाँ पर क्लिक करके इसकी साइज़ को बढ़ा लेता हूँ। अब क्या हुआ देखिए, ये दो के बाद तीन खुद आ गया है। अगर नहीं आता तो इसे कैसे काम करते हैं देखिए, यहाँ पर क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और प्लस वन करके एंटर कर देंगे, तो जिसकी वजह से ये तीन आ जाता है। अब मुझे यहाँ पर ये मेरा ड्राइंग के मुताबिक एम टेन का आइटम चाहिए और उसका जो एस एस आर नंबर होता है वो चौबीस पॉइंट जीरो एक है। तो मैं यहाँ पे डबल क्लिक करके इसे सिलेक्ट करूँगा, चौबीस पॉइंट जीरो एक करूँगा, तो यहाँ पे मेरे पास चौबीस पॉइंट जीरो एक आ गया। अब इसका ये डिस्क्रिप्शन है, तो ये देखिए एस एस आर है। कीबोर्ड से मैं यहाँ पर, जैसे मेरे पास तो ये देखो चौबीस जीरो एक है, अगर समझो मैं यहाँ से डिस्टर्ब कर दूँ तो एक तो मुझे माउस का व्हील अगर अपने तरफ घुमाऊँ तो नीचे ऊपर देखो ऐसा काम करते आता है। अगर मेरे तरफ कर रहा हूँ तो इस तरीके से, और आगे की तरफ घुमा रहा हूँ तो इस तरीके से काम होता है। या फिर देखो इसे प्रेस करके भी हम नीचे ऊपर कर सकते हैं। कंट्रोल एफ किया मैंने अगर, तो मैं इसे सर्च कर सकता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पे टाइप करूँ चौबीस पॉइंट जीरो एक और इंटर करूँ तो मैं ये यहाँ पर देखिए इसे कट करते हैं, ये चौबीस एक पर आ जाता हूँ, चौबीस जीरो एक पर मैं आ गया। ये चौबीस पॉइंट जीरो एक मेरा ये आइटम है। मैं यहाँ डबल क्लिक करूँगा और उसके बाद अगर मैं कंट्रोल ए करूँगा तो ये सिलेक्ट हो जाता है। उसके बाद कंट्रोल सी करेंगे, यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे, उसके बाद कंट्रोल ए करेंगे तो ये सिलेक्ट हो जाता है, उसके बाद कंट्रोल वी करेंगे तो ये कॉपी हो जाता है। यहाँ पर एक स्पेस दे देंगे और उसके बाद देखो टैब की का इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे, इसे ड्रैग करके भी सिलेक्ट कर सकते हैं। कंट्रोल सी करेंगे और उसके बाद यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करके कंट्रोल वी कर देंगे। उसके बाद देखो एक स्पेस देंगे और यहाँ ब्रैकेट में लिख देंगे नॉन स्काडा। इस तरीके से हमने यहाँ पे टाइप कर दिया। यहाँ पर क्लिक करके अगर मैं बॉटम पे माउस का बटन प्रेस करूँ तो देखो इस तरीके से ये चीज़ें यहाँ पे दुरुस्त हो जाती है। यहाँ पे तीन नंबर दिखाई दे रहा है, उसका डिस्क्रिप्शन दिखाई दे रहा है, चौबीस पॉइंट ज़ीरो एक दिखाई दे रहा है। अब ये जो मेरी ड्राइंग है इसमें देखो अभी मैंने ये सादा ड्राइंग बनाया है क्योंकि आपको मुझे बहुत सारी चीज़ें इसमें बतानी होती है इसलिए। तो ये जो एम टेन का हमारा आइटम है, ये इसकी थिकनेस वेरीज हो सकती है, डिपार्टमेंट ने जो कहा वो लेना हो सकता है। तो ये क्या, या फिर 0.1 हो सकता है, या फिर 0.125 हो सकता है, या फिर 0.15 हो सकता है। इससे ज़्यादा होना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि ज़्यादातर इसे ये लेवलिंग कोर्स होता है, बेस है एक तरीके का ये, तो पॉइंट वन आपको ज़्यादातर मिल सकता है। और कॉन्ट्रैक्टर सही तरीके से काम नहीं करते, ऐसा अगर वहाँ पर जेई को अच्छी तरीके से पता है तो फिर वो कम से कम लेगा, या फिर एक रास्ता और करेगा कि वो हंड्रेड परसेंट भी नहीं लेगा, यहाँ पर वो परसेंटेज दे देगा, पचास परसेंट, तीस परसेंट, बीस परसेंट, या फिर सबसे खास बात वो साइट की कंडीशन पर भी रहता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कांस्टेंट चीज़ें रहेगी। तो हम आप हमारे एस्टीमेट में इसे पॉइंट वन लेते हैं। तो आप गौर कीजिए यहाँ पर, ये जो हमने एक एक टाइप किया था, उसके बाद ये लेंथ टाइप की थी, ये विड्थ टाइप की थी और ये हमारी थिकनेस, डेप्थ, हाइट रहती है। तो देखो सारी चीज़ें सेम रहने वाली है, सिर्फ यहाँ पर ही चेंज होता है। यहाँ अगर आप डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इसका टोटल मिल जाता है। तो इस तरीके से ये मेजरमेंट का आइटम नंबर तीन हमने तैयार किया। इसी तरीके से इसे कॉपी पेस्ट करके आप हज़ारों आइटम तैयार कर सकते हैं। बहुत आसान होता है, लेकिन उसको प्रैक्टिस करना ज़रूरी होता है। तो आज हमको सिर्फ इतना ही देखना था। आने वाले वीडियोस में हम रेट एनालिसिस देखेंगे, इसे मटेरियल लगता है इसलिए उसके बाद के वीडियोस में हम मटेरियल देखेंगे और उसके बाद के वीडियोस में हम अब्स्ट्रैक्ट शीट को देखेंगे। तो अभी मैं ये चाहूँगा कि आप मुझसे क्या पूछना चाहते हैं आपको मैं बताता हूँ। तो अनम्यूट कर लीजिए साहब और इस इसके बारे में आप मुझसे पूछ सकते हैं। पूछिए साहब, क्या पूछना चाहेंगे आप?
आइटम नंबर तीन के बारे में ना सर?
हाँ, आइटम नंबर तीन के मेजरमेंट के बारे में आप क्या पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं।
इसके बारे में सर
मैं एक बार और बता दूं साहब, इसको थोड़ी आसानी जाएंगी। इसे डिलीट डिलीट कर दूं इसे।
जी सर। जी।
देखो मैंने सिलेक्ट किया और इसे डिलीट कर दिया, है ना। अब मुझे बनाना है आइटम नंबर 3।
सर आपने डिलीट डिलीट किए ना सर आपने ये आइटम, तो डिलीट करने के बाद में सर वो जो रो, रो है रो, वो सर ऑटोमेटिक आपने डिलीट कर लिया।
हाँ हाँ हाँ, देखो मैं कंट्रोल जेड किया साहब, मैंने कंट्रोल जेड किया।
हमने हम जब सर जी जी
देखो यहाँ क्लिक करके इसको मैंने माउस का बटन प्रेस करके सिलेक्ट कर दिया, सिलेक्ट हो गया।
जी
अब मुझे ये पूरा ही डिलीट कर देना है, तो मैं क्या करूंगा, देखो ये होम टैब है, है ना।
जी सर।
उसके बाद देखो ये सेल्स का पैनल है, ग्रुप है। फिर ये जो ड्रॉप डाउन है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखो 2 नंबर पे क्या है, बोलिए जरा,
जी सर। Delete sheet row.
Delete sheet रोज। मैंने ये इस पर क्लिक कर दिया तो वो डिलीट हो गया साहब, है ना।
जी
ठीक है, अब फिर से पूछना है तो पूछिए साहब कोई सवाल।
जी सर। ये सर आपने डिलीट करने के बाद में सभी डिलीट हो गया सर।
ठीक, हाँ डिलीट किया मैंने साहब, टोटल डिलीट किया।
और सर मैं जब जैसा अभी ये जो दो नंबर की जो आपका रो है, सपोज कीजिए ये दो नंबर की जो आपका रो है, इसमें सर जो
हाँ हाँ, देखो मैं एक बार फिर से बताता हूँ। मैं कंट्रोल जेड किया साहब मैंने। अगर मैं इस पर सिलेक्ट करूँ, इस पर मैं सिलेक्ट करूँ और कीबोर्ड से डिलीट प्रेस करूँ तो देखो ये चीज़ रह जा रही है ना मेरी ये।
जी जी हाँ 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 हाँ
तो मैंने आपको क्यों डिलीट करके वैसा बताया, क्योंकि मुझे आपको जीरो से बतलाना है। अगर मुझे जीरो से नहीं बतलाना होता तो मैं ऐसा डिलीट करता था।
सर
मुझे जीरो से बताना है ना कि कैसे काम करते हैं।
जी सर।
तो मैं इसे सिलेक्ट करूंगा, इस पर डिलीट पे क्लिक करूंगा, है ना, और उसके बाद डिलीट शीट रोज करूंगा। तो मुझे आपको जीरो से बताना है, इसलिए मैंने ऐसा किया। फिर भी कोई सवाल हो तो पूछिए साहब।
नहीं सर।
ठीक है, अभी देखिए साहब मुझे ये आइटम भी कॉपी करते आएगा और ये आइटम भी कॉपी करते आएगा। तो आप बोलिए मैं कौन सा कॉपी करूं।
सर मेजरमेंट एक्सकेवेशन वाला सर।
हाँ तो देखो इसको मैं सिलेक्ट करूंगा, कॉपी करूंगा और बिल्कुल देखो यहाँ पे इसके नीचे यहाँ क्लिक करूंगा और पेस्ट कर दूंगा। उसके बाद ये सिलेक्शन छोड़ना है, उसके लिए कीबोर्ड से एस्केप प्रेस कर दूंगा। अब देखो मुझे यहाँ पर 3 लाना है, तो कैसे करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, प्लस वन करके इंटर कर देंगे। यहाँ तक दुरुस्त है, कुछ पूछना है तो बोलिए इस पर।
जी सर नहीं कुछ नहीं।
हाँ, अब मुझे इसकी साइज बढ़ाना है इसकी, तो मैं इस पर भी क्लिक कर सकता हूँ, इस पर भी क्लिक कर सकता हूँ, यहाँ यहाँ कहीं भी क्लिक कीजिए, लेकिन बिल्कुल इसके बॉटम में आना पड़ेगा और माउस का बटन प्रेस करके ऐसा इसकी साइज बढ़ानी पड़ेगी।
जी सर।
अब मुझे ये जो काम करना है, ये एम टेन का आइटम लेना है, तो मुझे एम टेन का ये जो आइटम है ये बदलना पड़ेगा।
जी सर।
तो यहाँ डबल क्लिक करेंगे, इसे सिलेक्ट कर लेंगे और 24.01 करके इंटर कर देंगे। फिर जब मैंने ये बदल दिया है तो मुझे ये भी बदलना पड़ेगा, तो ये मेरा एस एस आर है, है ना। मैं इसे डिस्टर्ब कर देता हूँ, कंट्रोल एफ प्रेस करता हूँ कीबोर्ड से, है ना, और यहाँ पर मुझे टाइप करना होगा जो मुझे नंबर चाहिए, है ना।
जी सर। जी सर।
उसके बाद मैं इंटर कर दूंगा, तो देखो यहाँ पर मैं, मेरे पास ये आ गया है, देखो 2401। यहाँ पे देखो मैं क्लिक कर रहा हूँ, तो ये मेरा आइटम आ गया। तो चेक कर लेना चौबीस ज़ीरो एक आ गया। फिर यहाँ मैं क्या करूँगा, डबल क्लिक करूँगा और उसे ऐसे ड्रैग करूँगा तो सिलेक्ट हो जाएगा। अगर मैंने शुरुआत में डबल क्लिक किया, ये देखो एकदम पहले में, और शिफ्ट प्रेस करके यहाँ क्लिक किया तो भी ये सिलेक्ट हो जाएगा। या मैंने डबल क्लिक किया और कंट्रोल ए कर दिया तो भी ये सिलेक्ट हो जाएगा।
जी सर।
कंट्रोल सी कर लेंगे और उसके बाद मुझे यहाँ चाहिए ये, तो यहाँ पे डबल क्लिक करके उसे ऐसा सिलेक्ट भी कर सकते हैं, या डबल क्लिक करना है और उसके बाद कंट्रोल ए करना है, सिलेक्ट हो जाता है, कंट्रोल वी कर देंगे।
जी।
तो इस तरीके से देखो ये आ गया। इसकी थोड़ी सी साइज बढ़ा देंगे, देखो बढ़ा दिया मैंने। फिर उसके बाद यहाँ पर आएंगे और टैब की का इस्तेमाल करेंगे, तो देखो यहाँ आ गया मैं, यहाँ डबल क्लिक करके इसे सिलेक्ट कर लेंगे, कंट्रोल सी करेंगे।
जी सर।
कंट्रोल सी करने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, एक स्पेस देके कंट्रोल वी करेंगे और एक स्पेस देंगे और यहाँ पे टाइप कर देंगे नॉन स्काडा। पूरा कैपिटल भी टाइप कर सकते हैं, आपको जैसा पसंद हो बिल्कुल कर सकते, ठीक है।
जी।
तो कैपिटल में कर दिया हमने, यहाँ बाहर क्लिक कर दिया। अब ये जो हमारा ये जो मेजरमेंट है इसको चेक करना होता है। कैसे चेक करेंगे कि ये एक बरोबर है या नहीं, ये लेंथ बरोबर है या नहीं, ये विड्थ बरोबर है या नहीं, यहाँ पे चेंजेस होता है। तो जो डिपार्टमेंट में चलता है या जो डिपार्टमेंट वालों ने बोला है वही लेना होता है। तो यहाँ पे देखो ये केस हो सकती है, दूसरी केस ये हो सकती है, तीसरी केस ये हो सकती है, चौथी केस ये हो सकती है और इसके अलावा भी हो सकती है। जो डिपार्टमेंट ने बोला वो करना है, हमारी मर्जी से हम नहीं कर सकते, बस ये चीज़ को याद रखना है। तो हम यहाँ पर एक नॉर्मल ले लेते हैं जो आमतौर पे चलता है, है ना, और इसको ये कैलकुलेशन चेक कर लेना होता है, ये टोटल भी चेक कर लेना होता है। तो आपका कोई सवाल हो तो लीजिए साहब, फिर हम यहाँ रुक जाएंगे।